आज के डेली Editorial Analysis से संबंधित वीडियो में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं कि आज इस वीडियो के अंतर्गत हम किस पर डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, आज जिस पर हम डिस्कस करने वाले हैं उसका शीर्षक है Trump disqualified, what is the US constitution's fourteenth amendment. जी हाँ, और इसे लिया गया है दी indian express से और यह हमारे लिए महत्वपूर्ण है जीएस पेपर टू में पॉलिटी और इंटरनेशनल रिलेशंस के दृष्टिकोण से। ये रहा इससे संबंधित प्रश्न। प्रश्न क्या है? प्रश्न यह है कि कोलोराडो के सुप्रीम कोर्ट द्वारा डोनाल्ड ट्रंप पर दिए गए निर्णय के आयामों को रेखांकित करें। तो अब यहां पर सवाल यह उठता है कि कोलोराडो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डोनाल्ड ट्रंप पर जो निर्णय दिया गया, तो क्या अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप अब कभी भी दोबारा अमेरिका के राष्ट्रपति नहीं बन पाएंगे? तो यह एक सवाल उठता है। अब ये हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, यही तो हमें देखना है। तो चलिए हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब जैसा कि हमें पता चल चुका है कि अमेरिकी राज्य कोलोराडो के सुप्रीम कोर्ट ने अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को 2024 के राष्ट्रपति चुनाव में फिर से उम्मीदवार बनने से उन्हें रोक दिया है। और उस पर आधार क्या दिया है? तो उम्मीदवार बनने से इस आधार पर रोका है कि अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति ने बगावत या विद्रोह में वो शामिल हुए और बगावत या विद्रोह में शामिल होने से संबंधित संवैधानिक खंड का उन्होंने उल्लंघन किया है। एक महत्वपूर्ण बात यहां पर यह है कि अमेरिका में प्रत्येक राज्य की शीर्ष अदालत को उस राज्य का सर्वोच्च न्यायालय कहा जाता है, इसलिए आप किसी प्रकार के संदेह की स्थिति में नहीं रहिएगा भारतीय न्यायिक व्यवस्था से उसकी तुलना करके। अब यहां पर यह है कि कोलोराडो के सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया, यह फैसला अमेरिका में कैपिटल हिल हिंसा में ट्रंप के समर्थकों की भूमिका को देखते हुए दिया गया है। अब यह मामला क्या है? तो साल 2021 में जब अमेरिकी राष्ट्रपति के चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप की हार हो गई, तो फिर उसके बाद उनके समर्थकों ने 6 जनवरी 2021 को यूएस कैपिटल मतलब अमेरिकी संसद पर इन्होंने हमला किया। डोनाल्ड ट्रंप के हजारों समर्थक संसद भवन के अंदर घुस गए, घुसकर उन्होंने जमकर हिंसा और तोड़फोड़ की और इस हिंसा में 5 लोगों की मौत हो गई। तो अब यहां पर हम देखते हैं कि कोलोराडो के सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है, आखिर वो पूरा फैसला है क्या। तो कोलोराडो में सुप्रीम कोर्ट ने 4-3 बहुमत से यह फैसला सुनाया है कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान के 14वें संशोधन की धारा 3 के तहत राष्ट्रपति पद संभालने के लिए अयोग्य है। अब ये जो कानून आपको दिख रहा है संविधान के 14वें संशोधन की धारा 3, तो हम इसे बाद के स्लाइड में देखेंगे। फिर अदालत ने यह बात कही है कि चूंकि डोनाल्ड ट्रंप अयोग्य है, इसीलिए कोलोराडो राज्य सचिव के लिए डोनाल्ड ट्रंप को राष्ट्रपति के प्राथमिक मत पत्र पर उम्मीदवार के रूप में सूचीबद्ध करना उनके लिए चुनाव संहिता के तहत एक गलत कार्य होगा। मतलब उनको यह बात कही है कोलोराडो के राज्य सचिव को कि डोनाल्ड ट्रंप को वह प्राथमिक मत पत्र पर उम्मीदवार के रूप में सूचीबद्ध ना करें।
ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि रिपब्लिकन और डेमोक्रेट दोनों दलों के द्वारा 5 मार्च को कोलोराडो और 12 अन्य राज्यों में अपनी प्राइमरी आयोजित ये दोनों पार्टियां करेंगी। और यह जो आयोजन है वो अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव कैलेंडर में प्राइमरी का सबसे बड़ा दिन है और इसे सुपर मंगलवार के रूप में जाना जाता है। क्या होता है प्राइमरी? तो आपको बता दें कि जो प्राइमरी चुनाव होते हैं वो वो चुनाव होते हैं जिनका उपयोग राजनीतिक दल आगामी आम चुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों के चयन करने के लिए करते हैं। तो उसी पर कोलोराडो के सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला सुनाया कि ट्रंप कोलोराडो में रिपब्लिकन प्राइमरी चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। लेकिन क्या यहीं पर डोनाल्ड ट्रंप के राष्ट्रपति बनने का सपना रुक जाता है? नहीं। यहां पर यह भी है कि जो न्यायाधीश हैं उन न्यायाधीशों ने यह बात भी कही है कि 4 जनवरी तक कोलोराडो के सुप्रीम कोर्ट ने जो निर्णय दिया है उस पर वो अपने फैसले को रोकते हैं। आखिर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि यह मौका दिया जा रहा है डोनाल्ड ट्रंप को इस बात के लिए कि डोनाल्ड ट्रंप संयुक्त राज्य अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय में कोलोराडो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए निर्णय के विरुद्ध अपील कर सके। और अगर डोनाल्ड ट्रंप अपील करते हैं तो कोलोराडो का फैसला तब तक रुका रहेगा जब तक कि Supreme Court of the United States कोई निर्णय नहीं ले लेता है। तो सवाल यहां पर उठता है, क्या इसका मतलब है कि ट्रंप अभी भी 2024 के चुनाव में लड़ सकते हैं? इसका जवाब है हाँ। डोनाल्ड ट्रंप के राष्ट्रपति चुनाव के अभियान से जुड़े हुए लोगों ने पहले ही यह बात स्पष्ट कर दी है कि वे अपील करेंगे और यह अपील जल्द ही होगा। तो अगर हम थ्योरेटिकली देखें तो अमेरिका का सुप्रीम कोर्ट जो है वह इस मुद्दे को उठाएगा और जरूर उठाएगा, क्योंकि वह इस तरह की जिम्मेदारी उठाने से इनकार नहीं करेगा, मतलब किसी प्रकार का पक्षपात नहीं करेगा। और एक महत्वपूर्ण बात जो अभी हमें दिमाग में रख लेनी है वह यह है कि कोलोराडो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो फैसला दिया गया है वह केवल और केवल कोलोराडो राज्य पर ही लागू होता है। इसका मतलब यहां पर है कि जो अन्य राज्य हैं उन अन्य राज्यों में भी डोनाल्ड ट्रंप के विरुद्ध ये जो मामले हैं वो लंबित हैं। लेकिन अमेरिका के संविधान विशेषज्ञ का यह कहना है कि देश की सर्वोच्च अदालत को उन सभी 50 राज्यों के लिए भी फैसला करना होगा कि क्या 6 जनवरी 2021 को यूएस कैपिटल पर जो हमला हुआ वह एक बगावत है, वह एक विप्लव है, वह एक राजद्रोह है जो डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा किया गया। फिर अगला सवाल यहां पर यह उठता है कि किस कानून के तहत डोनाल्ड ट्रंप को अयोग्य घोषित किया गया है। तो चौदहवां संशोधन जो है वह 1866 और 1868 के बीच अमेरिकी कांग्रेस द्वारा पारित और उसे रेक्टिफाई या अनुसमर्थित किया गया। अब यह जो कानून है इसके अंतर्गत पूर्व में जो लोग गुलाम बनाए गए थे उन लोगों को बिल ऑफ राइट्स द्वारा दी गई स्वतंत्रता और उनके अधिकारों का विस्तार किया गया। तेरहवां, चौदहवां और पंद्रहवां संशोधन अमेरिकी गृह युद्ध जो कब से कब तक चला था, 1861 से पैंसठ, तो इसके बाद इन्हें पेश किया गया था। तो फिर उसी चौदहवें संशोधन की धारा तीन क्या कहती है, तो थोड़ा ये लंबा है, उसे ध्यान से सुनिएगा, आप बोर मत होइएगा। देखिए क्या कहता है ये कि कोई भी व्यक्ति कांग्रेस में सीनेटर या प्रतिनिधि नहीं होगा या राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का निर्वाचक नहीं होगा या संयुक्त राज्य अमेरिका या किसी भी राज्य के तहत कोई नागरिक या सैन्य कार्यालय का पात्र नहीं होगा जो पहले कांग्रेस के सदस्य के रूप में या संयुक्त राज्य अमेरिका के एक अधिकारी के रूप में या किसी राज्य विधायिका के सदस्य के रूप में या किसी राज्य के कार्यकारी या न्यायिक अधिकारी के रूप में संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान का समर्थन करने की शपथ ली हो, उसके विरुद्ध बगावत या विद्रोह में लगा होगा या अपने शत्रुओं को सहायता या सांत्वना देगा। क्या मतलब निकलता है? सीधे शब्दों में यह यह कहता है कि किसी भी सरकारी कार्यालय के लिए पहले निर्वाचित कोई व्यक्ति बगावत या विद्रोह में भाग लेता है तो वह फिर दोबारा पद पर नहीं रह सकता है। लेकिन यहां भी एक क्लाउज है। क्लाउज यह है कि अगर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा उसे अयोग्य करार दे दिया गया है तो आगे यह प्रक्रिया है कि अगर कांग्रेस प्रत्येक सदन के दो तिहाई वोट से ऐसी अयोग्यता को हटा देता है तो फिर व्यक्ति उस पद के लिए या किसी भी पद के लिए योग्य हो जाता है। क्या कोलोराडो सुप्रीम कोर्ट का यह जो फैसला है यह 2024 के लिए डोनाल्ड ट्रंप की उम्मीदवारी को प्रभावित कर सकता है? तो रॉयटर्स के अनुसार, रॉयटर्स यह एक न्यूज एजेंसी है, तो इसका यह कहना है कि धारा तीन का अदालत में इससे पहले शायद ही कभी परीक्षण किया गया है और यह पहली बार है कि किसी पूर्व राष्ट्रपति के संबंध में इसका उल्लेख किया गया है। हां, यहां पर यह बात महत्वपूर्ण है कि अगर सर्वोच्च न्यायालय डोनाल्ड ट्रंप के विरुद्ध जो फैसला दिया गया है अगर उसकी सुनवाई करता है तो सर्वोच्च न्यायालय में अगर न्यायाधीशों के हम संख्या की बात करें तो मान लें कि अगर नौ न्यायाधीश है उसमें तो जो छह हैं वो कंजर्वेटिव पार्टी के हैं, जबकि डोनाल्ड ट्रंप रिपब्लिक पार्टी के हैं। तो वहां जो रेशियो है वह छह तीन का है, जो छह है वह कंजर्वेटिव पार्टी का है जबकि तीन रिपब्लिक पार्टी का है। तो अब इस हिसाब से अगर हम देखें तो सर्वोच्च न्यायालय में कंजर्वेटिव न्यायाधीशों का बहुमत है। तो यहां पर क्या होगा? यहां पर यह होगा कि मान लें कि जो सुप्रीम कोर्ट है वह supreme court Colorado supreme court के फैसले से सहमत हो जाए तो मतलब होगा कि 2024 में ट्रंप को केवल कोलोराडो राज्य में ही वोट नहीं दिया जा सकता है। और एक बात महत्वपूर्ण है, वह यह है कि अगर ट्रेडिशनली हम देखें तो कोलोराडो ने डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार को ही जिताया है, रिपब्लिक पार्टी को नहीं। और डोनाल्ड ट्रंप किस पार्टी से? रिपब्लिक पार्टी से। तो नए फैसले को ट्रंप की चुनावी संभावनाओं के लिए विशेष रूप से हानिकारक नहीं देखा जा रहा है, ऐसा विशेषज्ञ कहते हैं। इस वीडियो में हमने यह देखा कि आखिर डोनाल्ड ट्रंप को लेकर कोलोराडो सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या है और उसके साथ ही उसके विभिन्न आयामों को भी देखा। इसके साथ ही इस वीडियो को हम ये समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.